आज के इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं treatment of normal and abnormal transaction while computation of goodwill with practical example. Hello दोस्तों, मैं शोभित कुमार चौधरी आपका वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल accounts haveli पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे स्टडीज़ को, और जितना अभी तक हमने कराया है वो आप लोगों ने अच्छे से कर लिया होगा। फिर से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, इंडिविजुअल प्लेलिस्ट पर जाकर आप इंडिविजुअल टॉपिक को रिवाइज कर सकते हैं। जैसे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो वहाँ complete lecture series interest on drawing की ही है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे जाएंगे तो वहाँ आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की लेक्चर सीरीज मिल जाएगी। अकॉर्डिंगली पार्टनर कैपिटल अकाउंट की, पी एंड एल एप्रोप्रिएशन की, सारी की सारी एक सिंक्रोनाइज वे में आपके लिए प्लेलिस्ट हमने बना रखी है ताकि आपको थोड़ी सी भी असुविधा, थोड़ी सी भी दिक्कत ना हो। तो दोस्तों आज हम आपसे बात करेंगे goodwill के प्रॉफिट के एडजस्टमेंट के बारे में। कल हमने डिस्कस किया था आपसे recurring transaction, non recurring transaction, abnormal transaction या फिर अबनॉर्मल प्रॉफिट्स के बारे में। आज उसी चीज़ को हम आगे बढ़ा रहे हैं। आज मैं आपसे फिर से एक बार आपका रिवीजन कराऊंगा और ये मैं आपसे बीच-बीच में क्वेश्चन भी पुटअप करूंगा, तो सावधान रहें और सतर्कता दिखाएं कि हाँ, जो आपने कल की क्लास में पढ़ा था वो आपको अच्छे तरीके से आता है और वो बहुत सीरियसनेस के साथ स्टडीज़ को ले रहे हैं, क्योंकि कहीं मेरे बच्चा ऐसा ना हो कि जब लॉकडाउन ओपन हो और आप दोबारा से अपने स्टडीज़ पर फोकस करें तो टाइम निकल चुका हो, आपको कुछ ना आता हो। इसलिए ये चांस आपको मिल रहा है, फ्री क्लासेस हम आपको दे रहे हैं, तो उसका मेरे बच्चा फ़ायदा उठाने का प्रयास करें, उस चीज़ का फ़ायदा लें, अपने टाइम को इन्वेस्ट करें, वेस्ट ना करें। टाइम वेस्ट हो जाएगा, बाद में कुछ मिलने वाला है नहीं। तो अकाउंट वाले बच्चे हो, हमेशा से प्रॉफिट देखते हो, तो इन्वेस्टमेंट जब आप देख ही रहे हो तो इन्वेस्टमेंट की तरफ देखो, accounts haveli की तरफ देखो, हमारे साथ स्टडीज़ को एंजॉय करो। गारंटी के साथ कह सकते हैं सारा वीडियो आप देखेंगे, सारी लेक्चर सीरीज आप देखेंगे, वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखेंगे तो आपको सब कुछ समझ में आना आने वाला है। लेकिन अगर आप स्किप कर करके देखेंगे तो फिर कुछ समझ में नहीं आएगा। मैं पूरा डिस्क्रिप्टिव तरीके से बेसिक बेसिक बहुत माइनर माइनर चीज़ों को भी बताता हूँ, इसलिए बताता हूँ ताकि मेरे बच्चे को एक एक चीज़ पता हो, क्योंकि पेपर में कोई ऐसी चीज़ें ना आ जाएं जो आपको ना आती हों, क्योंकि वो चीज़ करने के लिए आपको पता होना चाहिए उसके पीछे का लॉजिक, कि क्या लॉजिक है, किस वजह से वो ट्रांजैक्शन सर्वाइव कर रही है, ट्रेवल कर रही है, क्या कॉन्सेप्ट है उसके पीछे। अदरवाइज मैं भी आठ दस ट्रांजैक्शन आपको रटवा सकता हूँ, ये अब नॉर्मल है, ये नॉर्मल है, ये प्लस कर दो, ये माइनस कर दो, लेकिन नहीं, क्योंकि पेपर में कुछ ट्रांजैक्शन मेरे बच्चे ऐसी आ जाती हैं जब आपको लॉजिकली सोचना पड़ेगा कि अब इसको प्लस करेंगे या माइनस करेंगे। उसके लिए आपका कुछ example का देखना जरूरी है और अपने माइंड फ्रेमवर्क को यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। डेवलप करो अपनी सोच को ताकि अकाउंटिंग में बहुत अच्छे से सर्वाइव करो और आगे तक जा पाओ।
तो चलिए आपसे डिस्कस कर लेते हैं। हम आपसे बात कर रहे थे, अभी तक हमने आपसे बातें की थी कुछ ट्रांजैक्शन के बारे में, वो ट्रांजैक्शन आपकी स्क्रीन पर हैं, जरा देखें। कल हमने आपसे बात की थी अब नॉर्मल नॉर्मल रिकरिंग नेचर के एक्सपेंसेस के लिए, यानी कि कल हम आपसे बात कर रहे थे अब नॉर्मल nonrecurring नेचर के लॉसेज और एक्सपेंसेस के बारे में। कुछ example मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, वो example सारे सारे example जो मैं नीचे लिख रहा हूँ ये बेटा अब नॉर्मल और nonrecurring नेचर से रिलेटेड हैं। कौन कौन से example हैं जो आ सकते हैं जिनको आप अब नॉर्मल मानेंगे या जिनको आप nonrecurring मानेंगे। तो बेटा गुड्स लॉस्ट बाय फायर हो या कैश लॉस्ट बाय फायर हो, ये एक अबनॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है। गुड्स लॉस्ट बाय थेफ्ट हो या कैश लॉस्ट बाय थेफ्ट हो, ये एक अबनॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है। साथ में Loss on sales of fix assets, हमने कोई फिक्स एसेट्स बेची है उस पर हमें लॉस हुआ है। मैं सेल्स की बात नहीं कर रहा कि आप सेल्स को लेके सोचने लग जाएंगे कि सेल्स को प्लस करेंगे या सेल्स को माइनस करेंगे, ना मेरे बच्चा, ध्यान से मैं उस सेल पर होने वाले प्रॉफिट या लॉस के बारे में बात कर रहा हूं। तो प्रॉफिट या लॉस जो सेल्स पर हो रहा है, तो यहां पर हम डिस्कशन कर रहे हैं loss on sales of fix assets, means जो फिक्स एसेट्स हमने बेची है उसको बेचने पर हमें लॉस हुआ है, वो हमारी अबनॉर्मल नेचर का एक लॉस होता है। Loss on sales of non trade investment, कोई नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट हमने बेची है और उसको बेचने पर भी हमें लॉस हुआ है, ये भी एक अबनॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है। और इसी तरीके की ट्रांजैक्शन जो आपके सामने लिखी हुई है, इनसे मिलती जुलती कोई भी ट्रांजैक्शन होगी तो वो अबनॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन होगी। तो क्या करेंगे आप इन अबनॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन का मेरे बेटा? Add back to the profit of that year for the valuation of goodwill. क्या करेंगे हम? इन ट्रांजैक्शन को ऐड कर देंगे, किसमें? प्रॉफिट में, उस साल के प्रॉफिट में ऐड कर देंगे इन ट्रांजैक्शन को goodwill की वैल्यूएशन के लिए। goodwill की वैल्यूएशन के लिए जो प्रॉफिट निकालते हैं उनमें इन चार पांच तरीके की ट्रांजैक्शन जो आपकी स्क्रीन पर हैं इनको हम ऐड कर देते हैं। तो आप अच्छे से इनको लिख लीजिए कि अबनॉर्मल लॉसेज जो होते हैं या अबनॉर्मल एक्सपेंसेस जो होते हैं, उस तरीके की जो ट्रांजैक्शन हमें क्वेश्चन में गिवन होती हैं, तो goodwill की वैल्यूएशन के लिए जब हम प्रॉफिट का एडजस्टमेंट करते हैं तो उन ट्रांजैक्शन को हम ऐड कर देते हैं। अब मेरे बच्चा सिंप्लीफाई कर चुका हूं, अब इन चीजों को लर्न करने का भी टाइम आ गया कि अब आपको लर्न भी होना चाहिए। कॉन्सेप्ट लास्ट वीडियो में काफी डिस्कस किया है, अब उम्मीद करूंगा कि आप लर्न भी करेंगे और अच्छे से इन चीजों को लेकर चलेंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए फिर से कुछ transaction. Voluntary retirement compensation, amount paid at the time of retirement, या मेरे बच्चा रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन, या इसी तरीके की कोई भी सिमिलर नेचर की transaction. Means voluntary retirement compensation को कहते हैं जब हम अपने एम्प्लॉय को वीआरएस दे देते हैं, इसको शॉर्ट में वीआरएस बोलते हैं, voluntary retirement of the service. होता यह है कि जब एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों आपस में मिलके डिसीजन ले लेते हैं कि एम्प्लॉय कहता है कि मैं भैया आपके ऑर्गेनाइजेशन में वर्क नहीं करना चाहता और एम्प्लॉयर भी उसको रिलीज कर देता है, तो ऐसे केस में एम्प्लॉयर को एम्प्लॉय को एक कंपनसेशन देना पड़ता है। उस कंपनसेशन का नाम है वॉलेंट्री रिटायरमेंट कंपनसेशन। तो ऐसी ट्रांजैक्शन को भी हम nonrecurring नेचर की ट्रांजैक्शन मानते हैं, क्योंकि ये ट्रांजैक्शन रेगुलर होने वाली नहीं है। ऐसा तो है नहीं सारे एम्प्लॉयज़ को उठा के वीआरएस दे दोगे कि सबको छुट्टी पे भेज दोगे, एम्प्लॉय भी काम नहीं करना चाहता, मालिक भी काम नहीं करना चाहता, दोनों ने मिलकर गोल्डन शेकिंग हैंड कर लिया कि जाओ भैया मुझे भी तुम्हें नहीं देखना, तुम्हें भी मुझे नहीं देखना, तो एक काम करो मुझे तीन चार महीने का कंपनसेशन दे दो। सर आपने भी ले लिया क्या कंपनसेशन? हाँ बेटा कह सकते हो। तो वीआरएस लेकर भी हम एक एम्प्लॉय सर्विस को लीव कर सकता है, जो उसके बदले में उसको जो कंपनसेशन मिलता है, तो ऐसा कंपनसेशन जो होता है वो nonrecurring नेचर का होता है, बार-बार होने वाला नहीं होता है। साथ में amount paid at the time of retirement, retirement के टाइम पे कोई लमसम अमाउंट हमने अपने एम्प्लॉयज को पेड की है तो वो भी हमारी nonrecurring नेचर की ट्रांजैक्शन मानी जाती है। कोई रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन हमने अपने एम्प्लॉयज़ को निकाल दिया है, निकालना, रिट्रेंचमेंट मतलब छटनी कर देना, निकाल देना, तो उसको निकालने के टाइम पे अगर कोई कंपनसेशन दिया गया है तो उसको रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन कहते हैं। ये भी एक nonrecurring नेचर की ट्रांजैक्शन होती है। और इसी तरीके की मिलती जुलती ट्रांजैक्शन जिनको हम अबनॉर्मल और nonrecurring नेचर की ट्रांजैक्शन बोलते हैं। चाहे ट्रांजैक्शन मेरे बच्चा अबनॉर्मल नेचर की हो, चाहे ट्रांजैक्शन मेरे बच्चा nonrecurring नेचर की हो, दोनों का एक ही काम करना होता है। दोनों ट्रांजैक्शन को हमें goodwill की वैल्यूएशन करते टाइम एड बैक कर देना होता है। क्यों एड बैक कर रहे हैं? क्योंकि goodwill बोलती है ये वो ट्रांजैक्शन है जो बार बार नहीं होंगी। तो पी एंड एल आपने जो निकाला है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पाँच के हिसाब से, आपने उन ट्रांजैक्शन को वहां से ऑलरेडी माइनस किया होगा, क्योंकि ए एस पाँच तो मानता है इनको एक्सपेंसेस हैं, एक्सपेंसेस चाहे रिकरिंग नेचर के हों चाहे nonrecurring नेचर के हों, ए एस पाँच अलाउ करता है। लेकिन ए एस ट्वेंटी सिक्स के अंदर जब हम इंटेंजिबल एसेट्स में goodwill एक इंटेंजिबल एसेट्स है जिसका वैल्यूएशन करते हैं, तो वहां साफ तौर पर क्लियरली क्लियरली ये बोला गया है कि आप ऐसे एक्सपेंसेस को जो पी एंड एल की कैलकुलेशन में ले रखे हैं वो अबनॉर्मल नेचर के या nonrecurring नेचर के हैं, पर उनको goodwill की वैल्यूएशन में कंसिडर नहीं किया जाएगा। मींस जो पी एंड एल हमें गिवन है उसमें से ये ऑलरेडी माइनस कर रखे हैं, लेकिन goodwill की वैल्यूएशन कहती है माइनस नहीं करना था, तो हमने कहा ठीक है पी एंड एल के लिए वो माइनस करना ठीक था, लेकिन goodwill की वैल्यूएशन करने के लिए वो ठीक कर माइनस करना ठीक नहीं है, तो दोबारा से उसको वहां पर पहुंचाने के लिए क्या कर देंगे मेरे बच्चा, एड बैक कर देंगे। जैसे ही हम पी एंड एल के प्रॉफिट में इन non, nonrecurring transaction, abnormal transaction को जैसे ही आप लोग ऐड कर दोगे तुरंत आपको वो प्रॉफिट मिल जाएगा जो goodwill की वैल्यूएशन के लिए आपको चाहिए। और ऐसे प्रॉफिट को मैंने एक नाम दिया था F M P, future maintainable profit. Goodwill उस प्रॉफिट के नाम पर चलती है। goodwill हम उस प्रॉफिट से goodwill को जनरेट हुआ मानते हैं जो प्रॉफिट हम रेगुलर अर्न करेंगे, जो फ्यूचर में भी मेंटेन रहेगा। लेकिन इन ट्रांजेक्शन की वजह से जो प्रॉफिट पे इफेक्ट आया है वो फ्यूचर में रेगुलर नेचर का नहीं होगा, एक बार आया है फिर ये ट्रांजेक्शन रिपीटिव नहीं होगी। तो goodwill कहता है रेगुलर नेचर की ट्रांजैक्शन नहीं है, गलत माइनस कर रखी है, पी एंड एल के हिसाब से ठीक होंगी, goodwill के हिसाब से गलत माइनस कर रखी है, इसलिए उनको दोबारा से एड बैक कर दो।
इतना मेरे बच्चा मैं बता चुका था। आज मैं उन ट्रांजैक्शन का नाम लिख रहा हूं। कल तक मैंने आपसे केवल एक दो example दिया था और ये बता दिया था ये नॉर्मल नेचर है, ये अबनॉर्मल नेचर है। आज मैं उन ट्रांजैक्शन का नाम यूज कर रहा हूं मेरे बच्चा, आप इन नाम को लिख लेंगे। और फिर से मैं एक बात बोलता हूं, जैसे मैंने यहाँ मेंशन किया हुआ एक से पाँच तक की जो ट्रांजैक्शन है वो अबनॉर्मल ट्रांजैक्शन है और छः से नौ तक की जो ट्रांजैक्शन है nonrecurring नेचर की ट्रांजैक्शन। ऐसा याद करने की जरूरत नहीं है, इसको अलग अलग सेपरेशन में जाने की जरूरत नहीं है कि ये nonrecurring नेचर का है या अबनॉर्मल नेचर का, दोनों को एक ही तरीके से ट्रीट करो। दोनों ट्रांजैक्शन रेगुलर नेचर की नहीं होती हैं, कभी-कभी होती हैं, रेयर होती हैं, जर्नली होती हैं, बहुत रेयर रेयर होती हैं। ऐसा नहीं है कि रेगुलरली हो ही हो जा रही हैं, ये डे टू डे एक्टिविटी या ईयरली एक्टिविटी से रिलेटेड नहीं है, कभी कभार हुई तो हुई, ना हुई तो ना हुई। इसलिए ऐसा सेपरेशन मैं नहीं बनाना है, बच्चे को बनाने के लिए क्या था मैंने लिख दिया है, लेकिन आपको ऐसा सेपरेशन याद रखने की जरूरत नहीं है। करना क्या है, एड बैक कर देंगे into that year profit for valuation of goodwill. उसी साल के प्रॉफिट में जिस साल से ये रिलेटेड है ट्रांजैक्शन, उस साल के प्रॉफिट में हम इनको एड बैक कर देंगे, क्योंकि गलत लेस कर रखी हैं goodwill के हिसाब से, goodwill के पॉइंट ऑफ व्यू से गलत लेस कर रखी हैं, हम ऐड कर देंगे। उसके बाद में जरा देखें फिर से अबनॉर्मल या nonrecurring नेचर के लॉसेज या एक्सपेंसेस, जो बात मैंने कल आपको बताई थी, मैं बार-बार एक चीज बोल रहा था कि एक नंबर का एमसीक्यू आप लोगों को थोड़ा परेशान करने के लिए हो सकता है। जनरली जो goodwill का बड़ा क्वेश्चन आता है उसमें अबनॉर्मल ट्रांजैक्शन के लिए इंक्लूडिंग वर्ड ही यूज होता है, एक्सक्लूडिंग वर्ड मैंने नहीं देखा, बिल्कुल भी नहीं देखा, बहुत कहीं कभी कभार आ गया तो आ गया, वैसे मैंने नहीं देखा, मैंने अभी तक ऐसा क्वेश्चन नहीं देखा कि सीबीएसई ने पुट आउट किया हो। लेकिन मेरे बच्चा एक नंबर में, एक नंबर में ऐसा क्वेश्चन सीबीएसई पूछ सकता है, ये चेक करने के लिए कि आपका टेक्निकल क्या है, आप कितना जानते हो, कॉन्सेप्चुअली कितने साउंड करते हो, तो वो एक नंबर में पूछ सकता है। इसलिए आपकी स्क्रीन पे यहां मैंने लिखा हुआ है कि अगर अबनॉर्मल नेचर या nonrecurring नेचर की ट्रांजैक्शन अभी ऑलरेडी इंक्लूडेड हैं, अगर वो प्रॉफिट में ऑलरेडी इंक्लूडेड हैं, सर क्वेश्चन कुछ ना बोले तो भी हम उनको ऑलरेडी इंक्लूडेड ही मानते हैं। इंक्लूडिंग का मतलब कि उस लॉसेज को या उन लॉसेज को या उन एक्सपेंसेस को ऑलरेडी हमने इंक्लूड यानी माइनस कर रखा है पी एंड एल निकालते टाइम, तो आपने गलत माइनस कर रखा है, इसलिए हमने उनको एड बैक कर दिया। देखें ऑलरेडी इंक्लूडेड है ट्रांजैक्शन, देन एड बैक, आप उनको एड बैक कर दो। लेकिन वो अबनॉर्मल और nonrecurring नेचर की ट्रांजैक्शन मेरे बच्चा अगर ऑलरेडी इंक्लूडेड नहीं है, मेरे बच्चा अगर वो ऑलरेडी इंक्लूडेड नहीं है, पहले से वो प्रॉफिट जो हमें अकाउंटेंट साहब ने पी एंड एल निकाल कर दिया है उसमें वो ऑलरेडी इंक्लूडेड नहीं है, तो पी एंड एल के हिसाब से वो गलती है। अकाउंटेंट साहब ने पी एंड एल के हिसाब से वो गलती कर दी कि उन्होंने उन ट्रांजैक्शन को इग्नोर क्यों कर दिया, लेकिन उनकी ये गलती मेरे काम आ गई। मैंने कहा अरे आपने इस ट्रांजैक्शन को इंक्लूड नहीं किया, आपने इस अबनॉर्मल nonrecurring नेचर की ट्रांजैक्शन को प्रॉफिट से माइनस नहीं किया। अकाउंटेंट साहब ने कहा नहीं साहब मैं माइनस नहीं कर पाया, भूल गया। हमने कहा बड़ा अच्छा किया, मजा आ गया, क्योंकि goodwill का काम आपने आसान कर दिया। अगर आपने प्लस कर रखा, माइनस कर रखा होता तो मुझे प्लस करना पड़ता, आपने माइनस ही नहीं किया, आपने माइनस ही नहीं किया तो मुझे प्लस करने की जरूरत नहीं है। इसलिए अगर ये ट्रांजैक्शन ऑलरेडी नॉट इंक्लूडेड है तो हम इसको इग्नोर कर देंगे। और ये वाली बात याद रखना, जैसे इस तरीके से आपसे पूछता है पेपर में एक एमसीक्यू आ जाता है कि 2010-11 के प्रॉफिट में accountant loss by fire rupees ten thousand को इंक्लूड करना भूल गया, तो बताओ at the time of valuation of the goodwill आप इस ट्रांजैक्शन का क्या करोगे? तो हम लिखेंगे इग्नोर करेंगे। अब नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है, प्रॉफिट में इंक्लूड नहीं है, अकाउंटेंट भूल गया, इसका मतलब प्रॉफिट में इंक्लूड नहीं है, तो बहुत अच्छा किया अकाउंटेंट साहब आपने इंक्लूड नहीं किया, क्योंकि अगर आप इंक्लूड कर देते तो हमें इसका इफेक्ट रिवर्स करना पड़ता, आपने माइनस कर रखा होता हमें प्लस करना पड़ता। मेरे, मेरे अकाउंटेंट आपने बड़ी अच्छी गलती की है, पी एंड एल के हिसाब से वो आप गलत हो, लेकिन goodwill के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात करता हूं, आपने बड़ा अच्छा किया है कि आपने इस अबनॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन को माइनस नहीं किया, इग्नोर कर दिया। तो अब मुझे भी goodwill की वैल्यूएशन में इसका कुछ करने की जरूरत नहीं है। मेरे बच्चा इंपॉर्टेंट पॉइंट टिक कर लो, एक नंबर के एमसीक्यू के हिसाब से गलती मत कर देना, गलती हो जाती है। फिर से देखें, एक नोट और आपके लिए यहां पर लिखा हुआ है, if question is silent then assume that these abnormal transaction are already included and treat accordingly means add back into profit. That means कि अगर क्वेश्चन कुछ नहीं बताता, केवल ये दे रखा है, आपको दे रखा है प्रॉफिट चालीस हजार ब्रैकेट में लिखा हुआ है, लॉस बाई फायर टेन थाउजेंड, तो सर क्या करेंगे, वो लॉस उसमें इंक्लूडेड है। तो अगर क्वेश्चन कुछ नहीं बताता, प्रॉफिट देने के बाद में अलग से ट्रांजैक्शन लिख देता है कि ये ये ट्रांजैक्शन है, तो इंक्लूड ही मानेंगे। क्वेश्चन साइलेंट है, अबनॉर्मल ट्रांजैक्शन के बारे में ट्रांजैक्शन दे रखी है और ये नहीं बता रखा इंक्लूड है या नहीं है, तो अगर ट्रांजैक्शन दे रखी है तो हम मान लेंगे इंक्लूड ही होंगी। क्वेश्चन कुछ नहीं बता रहा तो हमने उनको इंक्लूड माना, और अगर इस तरीके के एक्सपेंसेस इंक्लूड होते हैं तो हमें एड बैक करना पड़ता है, सो हम उनको एड बैक कर देंगे। आगे चलते हैं मेरे बच्चा, अब बात कर लेते हैं नॉर्मल, अब नॉर्मल और nonrecurring नेचर की इनकम के बारे में। अभी तक मैंने जितना भी आपसे बात किया है ये सारे एक्सपेंसेस के बारे में बात किया है। एक्सपेंसेस को हम अपोजिट कर देते हैं, ऐसा याद रखें अबनॉर्मल नेचर के एक्सपेंसेस या अबनॉर्मल नेचर के लॉसेस के इफेक्ट को हम वापस कर देते हैं, एडवर्स कर देते हैं। याद रखो एडवर्स कैसे होगा, एक्सपेंसेस माइनस होते हैं तो एडवर्स करने के लिए हम उनको प्लस कर देंगे। सर समझ गए हम, हम आपकी बात समझ गए और हमने निकाल लिया आंसर। आप कहना चाहते हैं कि इनकम, इनकम का इफेक्ट क्या होता है कि हमने पी एंड एल में प्लस कर रखा होगा, लेकिन goodwill के वैल्यूएशन के लिए इन अबनॉर्मल नेचर की इनकम को प्लस नहीं करना था, तो हमें सही करने के लिए इनके इफेक्ट को एडवर्स करना पड़ेगा। दैट मीन सर आप कहोगे कि इनको माइनस करेंगे, बिल्कुल मेरे बच्चा, मैं यही बताना चाह रहा था आपको, जो आप समझ चुके हो मेरी बात, बड़े इंटेलिजेंट बड़े बहादुर बच्चे हो, सब समझ जाते हो। तो इसका मतलब अगर अब नॉर्मल प्रॉफिट है या अब नॉर्मल इनकम है या nonrecurring नेचर की इनकम है या nonrecurring नेचर के प्रॉफिट्स हैं, तो ऐसे प्रॉफिट्स ऑलरेडी इंक्लूडेड माने जाएंगे जो पी एंड एल से हमने प्रॉफिट निकाला है या जो पी एंड एल की वैल्यूएशन करते टाइम एस पाँच के हिसाब से जो हमने प्रॉफिट निकाला है उसमें ये वाली चीज़ें ऑलरेडी क्या होंगी, प्लस होंगी। तो अगर ये ऑलरेडी प्लस हैं तो हमें क्या करना है, हमें सही करना है। सही कैसे करेंगे सर? goodwill के लिए प्लस नहीं करना था, अकाउंटेंट साहब ने कर दिया पी एंड एल के हिसाब से, तो हम उठाकर माइनस कर देंगे, उसके इफेक्ट को एडवर्स कर देंगे। मतलब अब नॉर्मल को उन्होंने पहले से माइनस कर रखा था तो हमने उठाकर प्लस कर दिया, अब नॉर्मल इनकम को उन्होंने पहले से प्लस कर रखा था तो हमने उठाकर माइनस कर दिया। इतनी सी बात आपको समझानी थी। और क्या क्या, लेकिन पेपर में ऐसे थोड़ी आएगा, अब नॉर्मल नेचर नाम थोड़ी देगा, सीधा सीधा ट्रांजैक्शन का नाम देगा। तो उन ट्रांजैक्शन का नाम क्या हो सकता है? Profit on sales of fix assets, वो ट्रांजैक्शन हो सकती है मेरे बच्चा। Profit on sales of non traded investment, मेरी वो ट्रांजैक्शन हो सकती है। इनकम फ्रॉम लॉटरी है, मैं अमिताभ बच्चन आपका स्वागत करता हूं, कौन बनेगा करोड़पति पर हैं मेरे बच्चा। जो करोड़पति में हम खेल के आ रहे हैं, जो लॉटरी वगैरह से हम विनिंग कर रहे हैं, मेरा बिजनेस बड़े घाटे में है, उस बिजनेस को घाटे से बचाने के लिए मैंने अमिताभ बच्चन को फ़ोन लगाया। मैंने कहा साहब मैं पढ़ा रहा हूँ बच्चों को, फ्री में पढ़ाता हूँ, मैं ये समाज सेवा का काम कर रहा हूँ, तो आप भी मेरे ऊपर एक एहसान उपकार करें, मुझे बुला लीजिए केबीसी में स्पेशल गेस्ट के तौर पर और मुझे कुछ जितवा दीजिए। अमिताभ बच्चन को तरस आ गया, मेरे ऊपर दया आ गई, इसलिए नहीं, इसलिए आई क्योंकि मैं पढ़ाता हूँ, बड़ा अच्छा पढ़ाता हूँ। उन्होंने कहा चलो तो आ जाइए आप आके, और मैं पहुँच गया उस हॉट सीट पर जो काफ़ी गर्म थी, जिस पर बैठने के बाद मुझे थोड़ी गर्मी महसूस हुई, और वहाँ पर मैंने जीत लिए दस करोड़ रुपए, नहीं साढ़े सात करोड़ का शायद लास्ट क्वेश्चन है, तो मैंने वहाँ पर जाकर जीत लिए साढ़े सात करोड़। मेरा, मेरा बिजनेस जो एक करोड़ रुपए के लॉस में जा रहा था, मैंने किया, मैंने किया, मैंने खेला केबीसी, केबीसी खींच के खेल के मैंने जीत लिए मेरे बच्चा साढ़े सात करोड़। मैं आया तुरंत, मैंने कहा मेरी इनकम साढ़े सात करोड़, मेरा लॉस एक करोड़, अभी भी मेरे पास प्रॉफिट है साढ़े छः करोड़ का। तो क्या इससे मेरी goodwill बन जाएगी? क्या मेरी टीचिंग से, क्या मेरी टीचिंग से मेरी लॉटरी का कोई लेना देना है? क्या मैं बच्चों को ये कह के पढ़ाऊंगा अरे लॉटरी से साढ़े छः करोड़ जीत के लाया हूँ, आइए मेरे पास पढ़िए? बच्चा कहेगा ना, रिजल्ट बताओ, कितने बच्चे पास कराते देते हो आप, मैं हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देता हूँ, तो दिखाइए वो रिजल्ट, उसके बाद हम आपके पास आएंगे। लॉटरी की इनकम से उन्हें कोई लेना देना नहीं है, उन्हें मतलब है मेरी रेपुटेशन से, मेरी टीचिंग से। टीचिंग में मेरा रिजल्ट देखना चाहते हैं, रिजल्ट तब देखेंगे जब मेरे पास बच्चे आए होंगे, बच्चे आए होंगे, अच्छे से पढ़े होंगे, पास होकर गए होंगे, बच्चों ने मुझे फीस दी होगी, अच्छा रिजल्ट आ रहा होगा तो अच्छे बहुत सारे बच्चे होंगे, बहुत सारे मेरे पास पैसे होंगे और मेरी क्या होगी, goodwill होगी, तो वो प्रॉफिट को इफेक्ट कर देगी। लेकिन लॉटरी से मैं जीत लेता हूँ, ये बात कोई प्रॉफिट को इफेक्ट करने वाली नहीं है। तो इस बात को भी मेरे बच्चा दिमाग में रखकर चलें कि हमने कोई लॉटरी से जीत लिया। इस तरीके के बिजनेस को बोलते हैं स्पेकुलेशन, सट्टाबाजी। तो सट्टेबाजी के बाजार में सट्टेबाजी का बाजार बहुत गर्म है, आप यहाँ से कुछ कमाते हैं तो आप कोई goodwill नहीं कमाते हैं। आप पैसा कमा सकते हैं, आप धन कमा सकते हैं, आप शोहरत यानी कि goodwill नहीं कमा पाएंगे। औरत नहीं बच्चे, शोहरत बोल रहा हूँ, शोहरत नहीं कमा पाएंगे। तो ध्यान रख के चलें, goodwill केवल नॉर्मल नेचर के ट्रांजैक्शन से, नॉर्मल नेचर के प्रॉफिट से ही जनरेट होती है, वो अब नॉर्मल नेचर की किसी भी चीज़ों से जनरेट नहीं होती है। तो इसका मतलब स्पेक्यूलेशन वगैरह की जो इनकम है goodwill के पर्पज के लिए वो बेकार है। लेकिन मेरा भोला भाला अकाउंटेंट, उसने तो कहा इनकम तो इनकम है, क्योंकि पी एंड एल कहता है इनकम तो इनकम है, लीगल होनी चाहिए, लॉटरी का बिजनेस लीगल है, उसने ऐड कर दी, लॉटरी का बिजनेस लीगल है, मान लिया हमने, कुछ लॉटरी के बिजनेस लीगल होते हैं जिनको लाइसेंस इशू होता है, मान लेते हैं वो लीगल है, और उसने उठाकर लिख दिया पी एंड एल के क्रेडिट साइड, लेकिन goodwill ने कहा ना ना गलत कर दिया मेरे अकाउंटेंट, तूने अपने हिसाब से ठीक किया, goodwill के हिसाब से गलत किया है, तो जल्दी से ये इनकम जो तूने जोड़ रखी है अपने पी एंड एल में, अपने पी एंड एल के पर्पज के लिए, goodwill के पर्पज के लिए, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है, तो आप इसको माइनस कर दो। तो हमने उठा के माइनस कर दिया। मीनिंग क्या निकल के आया, अब नॉर्मल नेचर की इनकम या nonrecurring नेचर की इनकम अगर होंगी तो हम उनको लेस कर देंगे। क्यों? क्योंकि अकाउंटेंट साहब ने पहले से ऐड कर रखी है, ऐड नहीं करनी थी, हमने माइनस कर दिया। अब नॉर्मल नेचर के खर्चे माइनस नहीं करने थे, भाई साहब ने कर रखे हैं, तो हमने उठा के प्लस कर दिया। यानी कि ऐसे कह दें goodwill के पर्पज के लिए वो चीज़ें गलत हो गई, तो गलती को ठीक करने के लिए इलेवेंथ क्लास में भी समझा के आया हूँ, अकाउंटिंग में गलती को ठीक करने के लिए इफेक्ट को एडवर्स किया जाता है, डेबिट वाली चीज़ों को क्रेडिट कर दिया जाता है, मतलब डेबिट मतलब एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस को ठीक करने के लिए उसको क्रेडिट में इनकम साइड में डालकर उसके इफेक्ट को ख़त्म कर देते हैं। ऐसे ही उल्टा क्रेडिट साइड यानी इनकम साइड के नेचर को गलत क्रेडिट कर दिया तो उसके नेचर को ख़त्म करने के लिए डेबिट साइड यानी कि एक्सपेंसेस में डालकर उसको ख़त्म कर देते हैं। अकॉर्डिंगली हम बात करते हैं, तो उम्मीद करता हूं अच्छे से ये बात आपकी समझ में आ गई होगी और आप पकड़ चुके होंगे कि इस तरीके की इनकम को हम क्या कर देते हैं मेरे बच्चा, माइनस कर देते हैं, क्योंकि ये इनकम वो इनकम है जो रेगुलर नेचर की नहीं है, इसलिए अकाउंटेंट साहब इनको उठाकर लात मार देंगे for the purpose of the goodwill, goodwill के पर्पज के लिए लात मारेंगे। वैसे ये मेरी इनकम है, जब मैं जाकर अपनी वाइफ को दूंगा तो उसे बड़ा अच्छा लगेगा, उसे मतलब नहीं है ये रिकरिंग नेचर की इनकम है, nonrecurring नेचर की इनकम है, वो कहेगी पैसा कमा रहा है ये, ये पैसा कमा रहा है, माल कमा रहा है, दमड़ी कमा रहा है, लेकिन मेरे बच्चा मैं जो goodwill कमाऊंगा वो नॉर्मल नेचर से ही कमाऊंगा, अब नॉर्मल नेचर से goodwill नहीं कमाऊंगा, पैसा कमा सकता हूँ, वो पैसा जो goodwill नहीं बनाता है, इस चीज़ को दिमाग में रखकर चले। सर आगे देखिए, आगे आपकी स्क्रीन पे कुछ और आया होगा, आपकी स्क्रीन पे देखिए कमाल, एक और चीज़ आपकी स्क्रीन पे आई, चली गई, चली ना ना आजा आजा एक बार आजा आजा आजा, झलक दिखला जा। देखिए फिर से आपकी स्क्रीन पे आ गई है कि नॉर्मल रिकरिंग नेचर के कौन-कौन से एक्सपेंसेस होते हैं या कौन-कौन से लॉसेज होते हैं या कौन-कौन से इनकम होती हैं, कौन-कौन सी गेन होती हैं। लंबी चली जाएगी क्लास और खिंचती चली जाएगी चमड़ी की तरह, रबड़ी की तरह, इसलिए हमने इसको थोड़ा शॉर्ट किया है। नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन वो सारी हैं जो इलेवेंथ में पढ़ चुके हो, जो सोल प्रोप्राइटरशिप बनाने में जितनी भी सैलरी, वेजेस, एडवर्टाइजमेंट, स्टेशनरी, ये वो फलाना डिमाका, डिस्काउंट, रेंट, जितना भी पढ़ा था वो क्या है, नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है। तो वो सारी ट्रांजैक्शन को अकाउंटेंट साहब ने पी एंड एल में ऑलरेडी इंक्लूड कर रखा है, हमने कहा बहुत अच्छा करते हो अकाउंटेंट साहब, इंक्लूड ही करना था, आपने इंक्लूड ही कर रखा है, तो goodwill भी कहती है कि वो इंक्लूड ही करनी है, तो अब कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो अकाउंटेंट साहब ने किया है वही goodwill चाह रही थी, तो goodwill के हिसाब से ही सारी चीज़ें हुई हैं, तो फिर कुछ करने की जरूरत नहीं है। इसका मतलब अगर नॉर्मल या रिकरिंग नेचर की ट्रांजैक्शन, चाहे एक्सपेंसेस हो चाहे इनकम हो, अगर वो ऑलरेडी इंक्लूडेड है तो इग्नोर कर देंगे मेरे बच्चा। अदरवाइज, अदरवाइज का मतलब अगर इंक्लूडेड नहीं है और वो एक्सपेंसेस लॉस है तो इसका मतलब अकाउंटेंट साहब को घटाना चाहिए था वो पी एंड एल से, goodwill भी कह रही है घटाना चाहिए था पी एंड एल से, लेकिन अकाउंटेंट साहब से गलती हो गई, वो भूल गए, कोई बात नहीं, goodwill की पर्पज के लिए हम लेस कर देते हैं, लेस फ्रॉम प्रॉफिट, आपने नहीं घटाया हम घटा देते हैं, आप भी बाद में घटा लेना क्योंकि वो घटानी ही थी, आपने नहीं घटाया goodwill के पर्पज के लिए, हमने अपना घटा के goodwill निकाल ली। अगर वो इनकम है, वो गेन है और आप उसको जोड़ना भूल गए तो आपने गलती कर दी अकाउंटेंट साहब, वो गलती आप ठीक नहीं कर पाए अभी तक, कोई बात नहीं, goodwill की पर्पज के लिए जो मुझे प्रॉफिट चाहिए था उस गलती को मैं ठीक कर देता हूँ, उसको प्रॉफिट में ऐड कर देता हूँ। कौन कौन सी ट्रांजैक्शन ये हो सकती हैं, स्क्रीन पर देखिए, wages, rent, salary, income from operation etcetera are the example of the normal nature transaction. इस नेचर की, इस तरीके की जो ट्रांजैक्शन होती हैं, इस तरीके की जो ट्रांजैक्शन होती हैं वो ट्रांजैक्शन हमारी नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन होती हैं। और इन नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन को हमें क्या करना होता है, हमें नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन अगर इंक्लूडेड है तो मेरे बच्चा इग्नोर कर देनी होती हैं, और अगर इंक्लूडेड नहीं है तो अगर माइनस करना था तो हम माइनस कर देंगे। यहाँ एडवर्स इफेक्ट नहीं है, यहाँ ध्यान रखना, यहाँ एडवर्स इफेक्ट नहीं है। क्यों नहीं है एडवर्स इफेक्ट? क्योंकि अकाउंटेंट ने गलती की है पी एंड एल के हिसाब से, पर वो गलती goodwill के हिसाब से नहीं है। मान देखिए, देखिए कैसे करें, माइनस करना था goodwill के हिसाब से भी, माइनस करना था पी एंड एल के हिसाब से भी, तो दोनों के हिसाब से माइनस ही करना था। तो अकाउंटेंट साहब ने माइनस नहीं किया, भूल गए, तो अब मैं माइनस कर रहा हूं, ठीक है, तो मैं उसके इफेक्ट को कंसीडर कर रहा हूं। पहले अपोजिट हो रहा था, हम कह रहे थे माइनस नहीं करना था, अकाउंटेंट साहब ने माइनस कर दिया, तो उसको ठीक करने के लिए प्लस किया। अब यहां पे देखो, फिर से मेरे वर्डों पे जाओ, अकाउंटेंट साहब से हमने कहा अब नॉर्मल नेचर की इनकम को आपको ऐड नहीं करना था, आपने ऐड कर दिया, तो ठीक करने के लिए अब माइनस कर देते हैं। अब नॉर्मल नेचर के एक्सपेंसेस को साहब आपको माइनस नहीं करना था, आपने माइनस कर दिया, तो उसके इफेक्ट को खत्म करने के लिए हम प्लस कर देते हैं। नॉर्मल नेचर के एक्सपेंसेस को आपको माइनस करना चाहिए था, आपने माइनस नहीं किया, तो अब हम माइनस कर देते हैं। इन वर्डों को थोड़ा सा ध्यान से सुना करें। नॉर्मल नेचर की इनकम को आपको ऐड करना चाहिए था, आपने ऐड नहीं किया, तो हम ऐड कर देते हैं। तो अकाउंटेंट साहब पहले गलत गलत कर रहे थे तो उसको हमने ठीक किया, अकाउंटेंट साहब ने कुछ भी नहीं किया, भूल गए, तो कोई बात नहीं, जो होना था वो कर देते हैं। गलत हो गया तो सही कर दो, नहीं हुआ था तो जो करना था वो कर दो। भाई गलत कर दिया तो आप सही कर दो, करना भूल गए, जो करना था वही नहीं किया तो आप कर दो। तो सिंपल सी क्या है, नॉर्मल एक्सपेंसेस माइनस हो जाएंगी, नॉर्मल इनकम प्लस हो जाएंगी, अब नॉर्मल एक्सपेंसेस ऐड हो जाएंगे, अब नॉर्मल इनकम माइनस हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि गलत गलती से ऐड कर रखी है माइनस कर देंगे, गलती से माइनस कर रखी है ऐड कर देंगे। मजा आया? तेजी तेजी से बोल रहा हूँ, गला दर्द करने लग गया, मजा आया, समझ में आया? जल्दी से कमेंट सेक्शन में येस करके बताओ कि सारी बातें पकड़ चुके हो।
पकड़ चुके हो ना सारी बातें? मुझे नहीं, बातें बातें पकड़ चुके हो ना सारी? तो अगर सारी बातें मेरे बच्चा पकड़ चुके हो तो इन बातों को आगे बढ़ा लेते हैं और कुछ और एक दो ट्रांजैक्शन लिखता हूं मेरे बच्चा, और जितनी भी ये ट्रांजैक्शन लिखूंगा प्लीज़ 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 बहुत इंपॉर्टेंट ट्रांजैक्शन है, ज़रा ध्यान से देखें, अदरवाइज पेपर में क्वेश्चन ठीक नहीं कर पाएंगे मेरे बच्चा। ठीक है, तो मैं लिख लेता हूँ कुछ स्पेशल ट्रांजैक्शन या कुछ खतरनाक ट्रांजैक्शन। खतरनाक ट्रांजैक्शन, खतरनाक ट्रांजैक्शन क्यों बोल रहा हूँ? इसलिए खतरनाक बोल रहा हूँ क्योंकि आप इन ट्रांजैक्शन में गलती करेंगे और पेपर में भी ये आ जाती हैं। स्पेशल ट्रांजैक्शन इनका नाम नहीं है, मैंने अपने हिसाब से नाम दे दिया है, ध्यान रखें पहले, please be careful. Insurance premium paid, मेरे बच्चा इंश्योरेंस प्रीमियम पेड एक नॉर्मल नेचर का एक्सपेंसेस है, इस बात को अपने दिमाग में रखो और गांठ मार लो इस बात में कि ये नॉर्मल नेचर का एक्सपेंसेस है। हे दुष्ट बालक, हे बच्चे, हे भारत के भविष्य, हे डर्टी माइंड, ढंग से सुना करो, मैं जो बोल रहा हूँ वही सुना करो। मैंने कहा है गांठ मार लो इस बात की कि ये पेपर में जरूर जरूर आएगी ट्रांजैक्शन। दुष्ट बालक, डर्टी माइंड, भगवान तुम्हारी बुद्धि का विनाश कर देगा। तुम्हारे दिमाग में ऐसी ऐसी बातें कहाँ से चलती हैं? हे गंदे बच्चे, हे बच्चे, तुम भारत का भविष्य हो, पर मेरा वर्तमान चौपट करने के पीछे क्यों लगे हुए हो? पढ़ाई में ध्यान दो। हे लाइट मंदी हो जा, बंद होने के लिए नहीं बोला, सब लोग आजकल बात ही नहीं मान रहे हैं मेरी। हाँ जी, normal nature expenses, normal nature expenses है। इंश्योरेंस प्रीमियम पेड जो हमने किया है नॉर्मल नेचर एक्सपेंसेस है, और नॉर्मल नेचर का एक्सपेंसेस अगर ऑलरेडी इंक्लूडेड है, मतलब पहले से इंक्लूड कर रखा है नॉर्मल नेचर का एक्सपेंसेस, तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इग्नोर कर देंगे। अगर नॉर्मल नेचर का एक्सपेंसेस एक्सक्लूडेड है, एक्सक्लूड कर रखा है, तो यानी कि आपने एक्सक्लूड कर रखा है, एक्सक्लूड नहीं करना था, नॉर्मल नेचर की चीज़ों को माइनस करना होता है। इंक्लूड मतलब माइनस कर चुके हैं तो हमने कुछ नहीं किया, एक्सक्लूड मतलब माइनस नहीं किया तो लेस कर देंगे, less from that year profit, ठीक है, उस साल के दैट ईयर्स प्रॉफिट, उस साल के प्रॉफिट में से हम उसको माइनस कर देंगे। आपने ये वाली बात क्यों लिखी, इंश्योरेंस प्रीमियम पेड, ये नॉर्मल नेचर का होता, हम जानते बिल्कुल नहीं जानते, जानते हो तो इस ट्रांजैक्शन को बताओ, इसको बताओ, claim received, claim received from insurance company in lieu of insurance policy. इतनी बड़ी बातें नहीं, वो सीधा लिख के आएगा क्लेम रिसीव। तो क्लेम रिसीव भी तो इंश्योरेंस से रिलेटेड है, जरा बता दो मुझे, अगर आप जानते हो तो ये बात मुझे बता दो ना। ये नॉर्मल नेचर का होगा, अब नॉर्मल नेचर का होगा? सर ये भी नॉर्मल नेचर का होगा, जब insurance premium paid normal nature का होता है। मेरे बच्चा, हे मेरे मुन्ना, ये अब नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है। और याद रखना अब नॉर्मल नेचर की रिसिप्ट्स है, ये नॉर्मल नेचर का एक्सपेंसेस था, ये अब नॉर्मल नेचर की रिसिप्ट्स है। एलआईसी जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी हर महीने हम देते हैं प्रीमियम, कुछ क्वार्टरली देते हैं प्रीमियम, कुछ ईयरली देते हैं प्रीमियम, जो कि खर्चा रेगुलर है, रेगुलरली आप लोग इसकी पेमेंट कर देते हैं। अब ये मत कहना हम 10 साल का दे देते हैं एक साथ, 10 साल का आप एक साथ दे देते हैं तो एडवांस हो गया। ट्रीट तो ईयर बाय ईयर या मंथ बाय मंथ या क्वार्टर बाय क्वार्टर या सिक्स ईयरली बाय सिक्स ईयरली, जैसी आपकी पॉलिसी होगी ऐसे ही करेंगे, उसको एडवांस मान लेते हैं। तो इंश्योरेंस प्रीमियम जो बिजनेस पेड करता है अपने बिजनेस का प्रीमियम, जो अपने बिजनेस का प्रीमियम एक बिजनेस पेड करता है कुछ, कुछ अनएक्स्ट्राऑर्डिनरी इवेंट से बचने के लिए, ऐसी इवेंट से बचने के लिए जो वो चाहता नहीं अपने बिजनेस में कभी भी हो। मैंने एलआईसी कर रखी है तो क्या ये चाहूँगा मैं मर जाऊँ? क्या मैं चाहूँगा एलआईसी का क्लेम मुझे मिले? मैं नहीं चाहूँगा, मैं जीते जी नहीं चाहूँगा एलआईसी का क्लेम मुझे मिले। मैंने एलआईसी ले रखी है, मैंने एलआईसी ले रखी है, लेकिन मैं कभी नहीं चाहता उसका क्लेम मुझे मिले। और क्लेम बार बार नहीं, एक बार मिलेगा। तो जो चीज़ मेरे बच्चा इंश्योरेंस प्रीमियम हर साल देंगे, हर महीने देंगे, क्वार्टरली देंगे, और वो जो आपको रिसिप्ट्स होगी, वो जो क्लेम मिलेगा आपको मरने के बाद, जो डेथ क्लेम मिलेगा या जो भी उसका, अ, क्या कहते हैं उसको पूरा होने पे, मैच्योरिटी पे मिलेगा, वो क्या बार बार मिलेगा ना? आग लग गई, इंश्योरेंस ले रखा था इंश्योरेंस फायर का, आग लग गई, इंश्योरेंस कंपनी से प्रीमियम आ गया, तो ये कहोगे ये नॉर्मल नेचर की इनकम है? हाँ जी, हम तो आग इसलिए लगाते हैं कि माल बिक नहीं रहा था, चलो आग लगा दें, साला इंश्योरेंस कंपनी से पैसा आ जाएगा। अरे बेटा, ऐसे बिजनेस चलेगा क्या? ऐसे काम करेंगे क्या? ऐसा प्रीमियम, ये, ये खर्चा, ये वो खर्चा है जो रेगुलर नेचर का है, लेकिन इससे होने वाली ये वो इनकम है जो अब नॉर्मल नेचर के कोई नहीं चाहता ये इनकम हो, जिंदगी के बाद हो या जिंदगी के साथ हो, मैं तो कतई नहीं चाहता, लेकिन ले इसलिए रखा है कभी टीवी में ऐड ना आ जाए, कि हम अपनी ज़िंदगी में ये करना चाहते थे पर ये तो इंश्योरेंस लेना ही भूल गए। याद करो एक ऐड आता है, उसमें शर्मा जी की वाइफ मिसेस शर्मा सामने बैठी हुई होती हैं, सामने शर्मा जी की फ़ोटो पे माला चढ़ी हुई होती है और कहती है हमारे बच्चे को डॉक्टर बनना था पर ये तो इंश्योरेंस लेना ही भूल गए। तो इंश्योरेंस इसलिए ले रखा है कि वो ये ना कहे ये इंश्योरेंस लेना भूल गए, लेकिन क्या कोई चाहता है क्लेम मिल जाए? ना, मैं तो बिल्कुल नहीं चाहता। आई लव माय डियर ज़िंदगी, मैं बहुत प्यार करता हूँ अपनी ज़िंदगी से, मैं नहीं चाहता, लेकिन प्रीमियम दे रहा हूँ, रेगुलरली दे रहा हूँ, हर महीने देता हूँ, नॉर्मल नेचर का खर्चा है मैं दे रहा हूँ, लेकिन ये इनकम अब नॉर्मल नेचर की इनकम मुझे नहीं चाहिए, मुझे बिल्कुल नहीं चाहिए ये इनकम, क्योंकि ये जब भी मिलती है, ये कब मिलती है? कॉन्टीजेंसी में, आफत में, मुसीबत में मिलती है। तो ये अब नॉर्मल नेचर की रिसिप्ट है, और मेरे बच्चा अगर अब नॉर्मल नेचर की रिसिप्ट इंक्लूडेड कर रखी है पी एंड एल में, तो आप क्या कर देंगे? एक्सक्लूड कर देंगे, यानी कि लेस कर देंगे ये रिसिप्ट को। अगर उसने इंक्लूड नहीं की हुई, एक्सक्लूडेड कर रखी है, एक्सक्लूडेड है ये, तो आप इसको इग्नोर कर देंगे। तो सर ये तो आप समझ जाओगे, बस आपको ये पकड़ना है नॉर्मल है या अबनॉर्मल है। तो ये दो खतरनाक ट्रांजैक्शन है जो कंफ्यूज करती हैं, ये दो खतरनाक ट्रांजैक्शन है जो कंफ्यूज करती हैं, इसलिए मैंने इनको अलग से लिखा है। दो खतरनाक बातें और लिखूंगा इसी के साथ, मैं दो खतरनाक बातें आगे और लिखूंगा। वो दो खतरनाक बातें क्या हैं, पहले एक ही लिख देता हूं, एक खतरनाक बात इसके आगे मैं और लिखूंगा। क्वेश्चन में डायरेक्ट दे देता है इस तरीके से करके, मैनेजर्स कॉस्ट, ठीक है, एस इस तरीके से बोलेगा कि manager cost remuneration, remuneration of partners, partners का पारिश्रमिक, इस तरीके से बोलेगा मैनेजर कॉस्ट या रेम्यूनरेशन ऑफ पार्टनर, ये आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा मेरे बच्चा। तो ये दे रखा है, तो जब ये गिवन होता है तो इसका मतलब होता है कि अभी तक इसको कुछ नहीं किया गया है, इसको डिडक्ट नहीं किया गया है। तो बेटा आप लेस फ्रॉम प्रॉफिट, आप इसको प्रॉफिट से लेस करोगे, जिस साल का प्रॉफिट में से कहेगा, जैसे कहेगा हर साल करना है तो हर साल माइनस कर देंगे। क्यों कर रहे हैं ऐसा बेटा? ये भी एक नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है, नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है, goodwill के पर्पज के लिए ट्रांजैक्शन दे रखी होती है। तो हम मानते हैं ये ट्रांजैक्शन अभी तक इंक्लूड नहीं की, क्योंकि क्वेश्चन ने दे रखी है तो अभी तक इसके बारे में कुछ नहीं किया गया होगा। वो बोलेगा कि मैनेजर की कॉस्ट अलाउ करनी है for the purpose of goodwill, या remuneration of the partner to allowed for the purpose of goodwill, ऐसे बोलेगा। तो ये नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है, तो हम क्या कर देंगे, इनको लॉस फ्रॉम प्रॉफिट कर देंगे, क्योंकि अभी तक माइनस लॉस मतलब लेस फ्रॉम प्रॉफिट कर देंगे मेरे बच्चा, ये लेस नहीं कर रखी थी अभी तक, तो हम इनको उठाकर लेस कर देंगे। ये तीसरी खतरनाक ट्रांजैक्शन थी। इसके बाद बेटा आगे चलते हैं।
Over valuation of closing stock. क्या क्या? Over valuation of closing stock, कि क्लोजिंग को, स्टॉक को ओवर वैल्यूड कर रखा है अकाउंटेंट ने। सबसे पहली बात, ये अकाउंटेंट की गलती है, उसने क्यों ओवर वैल्यूएशन कर रखा, मतलब क्यों closing stock को ज़्यादा लिखा हुआ है। कैसे चेक करेंगे सर इस ट्रांजैक्शन का क्या करना, मैं बताता रहा हूँ मेरे बच्चा। अकाउंटेंट साहब ने जो आपका closing stock है उसकी ज़्यादा वैल्यू लिखी हुई है। क्या लिखी हुई है? ज़्यादा वैल्यू। बेटा ध्यान दें, closing stock आपने कहाँ लिखा होगा? Credit side of trading account. Credit ही मैं क्रेडिट लिख रहा हूँ बस, credit side of trading account. Credit side में जो चीज़ ज़्यादा लिखी गई है उससे क्या हुआ होगा? हमारा प्रॉफिट ज़्यादा आया होगा, हमारा प्रॉफिट ज़्यादा आया होगा। Closing stock जो था उसकी वैल्यू अकाउंटेंट साहब ने गलती से ज़्यादा लिख दी। Closing stock क्रेडिट साइड लिखा जाता है, इसका मतलब अकाउंटेंट ने क्रेडिट साइड में ज़्यादा अमाउंट लिख दी। क्रेडिट में लिखने का मतलब होता है कि इनकम या रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, या हमारी कोई इनकम हमें जो हुई है तो क्रेडिट साइड में जैसे ही वो चीज़ लिखी गई उससे हमारा प्रॉफिट बूस्ट हो गया। Credit all income debit all expenses, तो क्रेडिट साइड में कोई चीज़ ज़्यादा लिखी जाएगी तो वो क्या करेगी चीज़, वो चीज़ ये इफेक्ट डालेगी कि हमारा इनकम ज़्यादा हो गई, यानी कि हमारा प्रॉफिट ज़्यादा हो गया। तो इस गलती से अकाउंटेंट साहब ने क्या कर दिया, प्रॉफिट बढ़ा दिया। इसका मतलब इस गलती का रिजल्ट ये आया कि अकाउंटेंट साहब ने बिना बात, बिना बात प्रॉफिट इंक्रीज कर रखा है, प्रॉफिट इंक्रीज कर रखा है। हे अकाउंटेंट, अब बिजनेस प्रॉफिट नहीं कमा रहा तो ऐसे कमाओगे, ज़्यादा ज़्यादा क्रेडिट में चीज़ें लिख के ज़्यादा प्रॉफिट करोगे। तो गलती का सुधार करो, इस गलती का रेक्टिफिकेशन करो goodwill की वैल्यूएशन करने में। हे अकाउंटेंट, आपने ज़्यादा क्रेडिट कर रखा है, सो हम इसको नो डेबिट कर देंगे। डेबिट का मतलब लेस कर देंगे, लेस फ्रॉम प्रॉफिट। ठीक है मेरे बच्चा, क्या कर देंगे, प्रॉफिट से लेस कर देंगे। ध्यान रखना, less from profit of that year. ये हो गई एक बात। ये मेरे बच्चा उसका एक रिजल्ट निकल के आया। ये ट्रांजैक्शन थोड़ा सा चेन इफेक्ट भी जनरेट करती है, तो जो चेन बना रही है ये ट्रांजैक्शन, उस चेन को भी समझ के चलो। 31 मार्च 2019 में मेरा closing stock गलती से ज़्यादा लिखा गया है। 31 मार्च 2019 को निकलने वाला मेरा स्टॉक आगे ब्रोट डाउन होगा एक चार दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस, इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस वाला मेरा स्टॉक एक अप्रैल 2019 में फिर ब्रोट डाउन होगा जाकर opening stock की तरह। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो चीज़ 2019 की क्लोजिंग में ज़्यादा थी वहाँ तक ठीक नहीं हो पाई होगी। कैसे ठीक होगी, मतलब ही नहीं उठता। goodwill की वैल्यूएशन बाद में कभी जाके कर रहे हैं, तब पीछे पता चला पीछे गलती हुई है, तो उस गलती का इफेक्ट तो दो साल चला गया। एक closing stock में जिस साल का closing stock था उस साल चला गया, और एक वो closing stock अगले साल का opening stock बना होगा तो उस साल भी वो इफेक्ट चला गया। तो बेटा यहाँ पर ध्यान रखें, और साथ में आपको क्या करना पड़ेगा मेरे बच्चा, नेक्स्ट ईयर में ध्यान देना, क्या करेंगे नेक्स्ट ईयर में, नेक्स्ट ईयर में उसको क्या कर देंगे, ऐड इनटू प्रॉफिट। तो दो बातें यहाँ पर करेंगे हम। पहली बात क्या करेंगे, उसको लेस कर देंगे, जिस साल का closing stock ओवर वैल्यूड था उस साल से लेस कर देंगे, उसके अगले वाले साल में उतनी ही अमाउंट को हम ऐड कर देंगे। आगे इस बात पे एक जादू दिखाऊंगा, आगे जब ये क्वेश्चन करवाऊंगा तो एक जादू दिखाऊंगा और तभी मैं इसका डिस्कशन करूंगा। बी केयरफुल, यहां ध्यान से सुनने वाली बात। सर तीन साल का प्रॉफिट दे रखा है, ढंग से सुनना मेरे बच्चा। कहता है पहले साल दो हज़ार, दूसरे साल तीन हज़ार, तीसरे साल चार हज़ार, और यहाँ पे कहता है एक हज़ार का ओवर वैल्यू है closing stock. एक हज़ार का closing stock ओवर वैल्यू है, तीन साल की डिटेल दे रखी है। तो आपने कहा है सर जिस साल closing stock ओवर वैल्यू होता है उस साल माइनस कर देते हैं। हाँ मेरे बच्चा माइनस कर दिया सर, लेकिन फोर्थ ईयर की तो डिटेल नहीं दे रखी, तो फोर्थ ईयर में क्या करेंगे, इग्नोर। बना के लाएगा क्या, अपने घर से बना के लाएगा क्या डिटेल? बेटा मान के चलो जिस साल में closing stock ओवर वैल्यूड था वो आपका आखिरी साल है goodwill के पर्पज के लिए, जहां आपसे कहा उसने goodwill वैल्यूएट करो, उससे पहले के साल में ही उसने कहा जी closing stock आपका क्या हो गया, अंडर ओवर वैल्यूड हो गया, उसके आगे का प्रॉफिट ही नहीं दे रखा, तो फिर हम अगले साल के इफेक्ट को इग्नोर कर देंगे। समझ में आया? अगर यहाँ चौथे साल का प्रॉफिट दे रखा होता तो फिर मैं क्या करता, चार हजार में से इस एक हज़ार को माइनस करता और फोर्थ ईयर में एक हज़ार को प्लस करता। कब प्लस करता? जब प्रॉफिट दे रखा होता। प्रॉफिट दे ही नहीं रखा है तो अपने पास से थोड़ी प्लस कर दूंगा, इग्नोर कर दूंगा, फिर उसका चेन इफेक्ट बना ही नहीं, अगले साल की बात ही नहीं आ रही। अरे जब अगले साल का प्रॉफिट यूज नहीं कर रहा तो अगले साल की गलती भी तो नहीं आ रही। अगर अगले साल का प्रॉफिट यूज कर रहा होता तो अगले साल का opening stock ओवर वैल्यूड हो रहा होता, तो गलती हो रही होती, तो गलती हो रही होती तो उसको ठीक कर रहा होता ना मैं। अब गलती हुई नहीं है तो क्यों ठीक करूंगा भैया।
क्यों ठीक करूंगा? और साथ में दूसरी इंपॉर्टेंट बात याद रखने वाली मेरे बच्चा, closing stock से ही डबल इफेक्ट बनता है, क्योंकि closing stock अगले साल का opening stock बनता है, तो इसलिए दो साल इफेक्ट डालता है। कुछ बच्चे उल्टा निकाल लेते हैं, अच्छा समझ गए, इसका मतलब opening stock ओवर वैल्यूड कर रखा होगा तो उसको भी अगले दो साल। अरे मेरे बच्चा, opening stock का इफेक्ट उसी साल जाता है, क्योंकि वही वाला opening stock उठ के अगले साल का closing नहीं बनता है, कुछ और closing आता है। लेकिन इस साल मान के चल इकतीस तीन दो हज़ार बीस की ये रात मैं अपनी दुकान बंद करके गया और यहाँ जो मैंने अपना स्टॉक वैल्यूड किया चालीस हज़ार का, गलती से बयालीस हज़ार लिखा गया, दो हज़ार रुपये ज़्यादा लिखा गया। तो अगले दिन जब मैं इस बात को उठा के ब्रोट डाउन करूंगा कि भाई रात को कितना स्टॉक बचा था, नया साल आ गया, भाई नए साल में पिछले साल का कितना स्टॉक बच रहा है बयालीस हज़ार, तो इसका मतलब closing में भी लिखा गया बयालीस हज़ार, ओपनिंग में भी लिखा गया बयालीस हज़ार। लिखा कितना जाना चाहिए था दोनों साल में चालीस हज़ार चालीस हज़ार, लिख कितना दिया बयालीस हज़ार बयालीस हज़ार। तो गलती कितनी जगह हो गई, दो जगह गलती हो गई ना, तो दो जगह ठीक करेंगे। लेकिन सर अगर मैं इकतीस तीन की रात को ही आपसे कहता हूँ goodwill बताओ, तो फिर बेटा वहीं तक बात करेंगे, अगले साल की बात नहीं हो रही तो अगले साल का इफेक्ट भी नहीं आएगा। लेकिन ये इफेक्ट आता closing stock पे, जल्दी से कमेंट करके बताओ कि हमने आपकी ये बात पकड़ ली, आप क्या कहना चाह रहे हो, जल्दी से कमेंट फास्ट। समझ गए मेरे बच्चा, जल्दी से कर दिया। अब मैं मान लेता हूं सर नेक्स्ट ट्रांजैक्शन ले लो, अगर हमने closing stock को, अगर हमने closing stock को ओवर वैल्यूड की जगह क्या कर रखा है सर, अंडर वैल्यूड कर रखा है, अंडर वैल्यूड कर रखा है, तो इसका मीनिंग बताओ, हमने क्रेडिट साइड में कम लिखा है, तो क्रेडिट साइड में कम लिखने से हमारा गलती से क्या आया होगा, प्रॉफिट कम आया होगा। तो क्यों अपना प्रॉफिट कम कर रहे हो, जितना प्रॉफिट आपने गलती से कम किया है उसको सही करो, सही करो। गलती से जितना प्रॉफिट कम किया है तो जितना कम किया उसको ज़्यादा कर दो। ज़्यादा करने के लिए क्या करेंगे, क्रेडिट। अरे कम क्रेडिट किया है तो और क्रेडिट कर दो, ऐसे समझ लो ना, कम क्रेडिट गलती से, गलती से कम क्रेडिट किया है तो मेरे बच्चा और क्रेडिट कर दो, जितना कम किया है उतना क्रेडिट और कर दो। फॉर एन example चार हज़ार का स्टॉक गलती से तीन हज़ार लिखा गया, तो इसी को तो बोलते हैं अंडर वैल्यूड। इसका मतलब प्रॉफिट में उसने क्रेडिट साइड में तीन हज़ार लिखा, जिसकी वजह से एक हज़ार कम लिखा गया, जिसकी वजह से एक हज़ार प्रॉफिट कम आया। तो एक हज़ार से प्रॉफिट को ज़्यादा कर दो, क्रेडिट कर दो, तो एक हज़ार हमने एक हज़ार कम क्रेडिट किया तो एक हज़ार को और क्रेडिट कर दो, तो एक हज़ार से प्रॉफिट को बढ़ा दो। सिंपल सी बात। फिर से वही वाली बात, ये भी closing stock है, ये भी closing stock है, तो चेन इफेक्ट बनाएगा। इस साल का closing stock अंडर वैल्यूड है तो अगले साल जाएगा। तो क्या क्रेडिट का मतलब क्या होता है सर, ऐड करना। क्रेडिट का मतलब क्या होता है, ऐड करना। गलत लिखा है प्रॉफिट को गलत कम कर रखा है तो बढ़ाओ, ऐड करो। तो इसका मतलब अगर हमारा स्टॉक अंडर वैल्यू रहा तो क्या करेंगे, जिस साल में था, जिस साल में अंडर वैल्यू था, जिस साल में अंडर वैल्यू था, तो यानी कि उसको करंट ईयर लिख देता हूं मैं। जिस साल में अंडर वैल्यू था उसको लिख देता हूं करंट ईयर। जिस करंट ईयर का मतलब जिस साल में था, ऐसा नहीं है मैं ये वाला करंट ईयर, करंट ईयर का मतलब जिस साल में वो प्रॉफिट, वो क्लोजिंग स्टॉक अंडर वैल्यूड था, उस साल में हम उसको क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, लेस नहीं, ऐड कर देंगे। और बेटा नेक्स्ट ईयर में क्योंकि वो इफेक्ट डालेगा, नेक्स्ट ईयर में वो इफेक्ट डालेगा, किसके ऊपर इफेक्ट डालेगा, ओपनिंग पर इफेक्ट डालेगा, तो अपोजिट इफेक्ट आ जाएगा, क्या कर देंगे, लेस कर देंगे। कोई बच्चा यहाँ कमेंट करना चाहेगा कि करंट ईयर में ऐड तो नेक्स्ट ईयर में लेस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि opening stock डेबिट में लिखा जाता है, और अगर क्रेडिट क्लोजिंग स्टॉक कम था तो क्रेडिट साइड कम थी, तो हमने क्रेडिट साइड को ठीक किया, अगले साल वो opening stock बना, अगले साल वो opening stock बना, जब वो opening stock बना तो डेबिट में लिखा गया, तो अब डेबिट में कम लिखा गया, तो जब डेबिट में कम लिखा गया तो हमने क्या किया, भाई क्यों डेबिट में कम लिख रहे हो, यानी कि आपने खर्चा कम दिखा रखा है, जितना उतना दिखाओ, इसलिए हमने और खर्चा दिखा दिया। समझ में आई मेरे बच्चा क्या कह रहा हूँ? और क्रेडिट में जब हम उसको लिख रहे थे तो हम कह रहे थे क्रेडिट में कम लिख के आपने अपनी इनकम कम दिखाई है, तो जितनी इनकम है उतनी दिखाओ ना, ऐड कर दिया। जब डेबिट में लिखा था वो खर्चा बना, आपने कहा भाई खर्चा कम क्यों दिखा रहे हो, जितना है उतना दिखाओ, तो हमने फिर से लेस कर दिया। समझ में आया? फिर से पीछे वाली बात रिपीट करूंगा। अगर वो ये बोले वन टू थ्री कि हज़ार रुपये का प्रॉफिट, दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट और तीन हज़ार रुपये का प्रॉफिट, यहाँ पे बोले एक हज़ार की अंडर वैल्यू है और फोर्थ ईयर में कोई डिटेल नहीं दे रखी, नहीं दे रखी तो बस यहाँ तक तीसरे साल में ही एडजस्ट करेंगे। अंडर वैल्यू को क्या करते हैं, अंडर वैल्यू को यहाँ प्लस कर देंगे, प्लस एक हज़ार, फोर्थ ईयर में एक हज़ार का कुछ नहीं होगा क्योंकि फोर्थ ईयर की डिटेल नहीं दे रखी, डिटेल दे रखी होती तो कर लेते। ये ट्रांजैक्शन बेटा इतना टाइम लगा रहा हूँ, इतनी मेहनत कर रहा हूँ, मुझे लर्न चाहिए हर हाल में, एक एक बात मुझे विद लॉजिक लर्न चाहिए, सुनने लग जाऊंगा मैं आपसे, बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं, रटते फिरते हैं सभी बच्चे, अगर कॉन्सेप्चुअली अच्छे नहीं होते हैं तो रटते फिरते हैं, और हमारा बच्चा रटे ये हमें कतई अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए एक बार फिर से आपके लिए लिख देता हूँ, फिर से समझ के चलो, फिर से समझ के चलो। जनरली आप करंट ईयर का इफेक्ट देखो, नेक्स्ट ईयर का अपने आप ऑटोमेटिकली याद रह जाएगा कि करंट ईयर में over value, closing stock over value, तो करंट ईयर में जो इफेक्ट होगा नेक्स्ट ईयर में उसका उल्टा होगा, इतना याद रखना है। तो करंट ईयर में हम ओवर वैल्यू का क्या कर रहे थे, माइनस, तो नेक्स्ट ईयर में प्लस हो जाएगा। ऐसे ही मैंने कहा अंडर वैल्यू, करंट ईयर में अंडर वैल्यू क्या होगी, प्लस होगी, तो नेक्स्ट ईयर में क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी, लेकिन किस पर, क्लोजिंग स्टॉक पर, क्योंकि opening stock पर भी ये बात लग-, लागू होती है। अब ध्यान देना, नेक्स्ट ट्रांजैक्शन में लेके चलता हूं, अंडर वैल्यू या under valued opening stock. Under valued opening stock का मतलब क्या है कि डेबिट में हमने कम लिखा हुआ है, तो क्यों कम लिखा हुआ है? डेबिट में किसी खुशी में कम लिखा हुआ नहीं, गलती में लिखा हुआ है, तो गलत कर रहे हो, जितना कम लिखा फिर से डेबिट करो, तो फिर से क्या कर देंगे, लेस फ्रॉम प्रॉफिट, क्योंकि हमने कम लेस किया हुआ है तो एक्चुअल में जितना लेस करना था उतना लेस और कर देंगे। इसका केवल एक ईयर पर इफेक्ट होगा, इस ट्रांजैक्शन का एक ईयर पर इफेक्ट होगा, इसका मल्टीपल इफेक्ट नहीं होता है। दूसरा अंडर वैल्यू के बाद बेटा क्या होगा, अंडर वैल्यूड closing stock, कौन सा stock, closing stock under valued है, तो इसका मतलब क्या, ना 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 ना, ये तो हम पढ़ चुके हैं मेरे बच्चा। अंडर वैल्यूड opening stock, तो इसको करेंगे हम ओवर वैल्यूड opening stock, वो तो पढ़ चुके हैं ना। अंडर वैल्यूड opening stock मतलब खर्चा, डेबिट साइड में खर्चे आते हैं, कम खर्चा लिखा हो, गलत लिखा हुआ फिर से लिखो जितना लिखना था। अंडर वैल्यूड का मतलब है, ओवर वैल्यूड का मतलब है कि हमने ज़्यादा डेबिट कर रखा है, किस खुशी में जी, खुशी वुशी कुछ नहीं है, गलती से हो गया, गलती से हो गया तो गलती सुधार बे, और आगे से ना हो ऐसी गलती तो क्या करोगे, हम क्या कहेंगे, डेबिट का मतलब क्या होता है, जो हमने लेस कर रखा है, डेबिट का मतलब जो हमने लेस कर रखा है, तो क्या करोगे, इसको क्या कर दोगे, जितना ज़्यादा लेस कर रखा है उतना वापस से प्लस कर देंगे, ठीक है। इसका मतलब अंडर वैल्यूड opening stock को माइनस कर दिया, ओवर वैल्यूड opening stock को प्लस कर दिया। तो ऐसे समझ सकते हो कि जब closing stock की बात थी, अगर closing stock ओवर वैल्यू था, ओवर वैल्यू था तो क्या कर रहे थे बताओ जरा, ओवर वैल्यू था closing stock तो उस साल के, उस साल के प्रॉफिट में से क्या कर रहे थे, लेस, और नेक्स्ट ईयर के प्रॉफिट में क्या कर रहे थे, ऐड। अगर closing stock क्या था, अंडर वैल्यू था, तो करंट ईयर में क्या कर रहे थे, ऐड, और नेक्स्ट ईयर में क्या कर रहे थे, लेस, ठीक है। बेसिक बातों को पकड़ो। Closing stock ओवर ज्यादा लिख रखा है, क्रेडिट में ज्यादा लिख रखा है, जितना ज्यादा लिख रखा है वापस से हटा दो, मतलब माइनस कर दो। क्रेडिट में जुड़ा है तो डेबिट में लिख के माइनस कर दो। ओवर वैल्यू कर रखा है, नेक्स्ट ईयर में उसका इफेक्ट चला गया तो इसका अपोजिट हो जाता है, पिछले साल लेस हुआ था तो ओपनिंग में ऐड हो जाए, क्योंकि इसका अपोजिट इफेक्ट बनता है। इसको इवेल्युएट करो अच्छे से, कर सकते हो, बता रखा है मैंने। अंडर वैल्यूड पे आए, करंट ईयर का अंडर वैल्यूड है, आपने क्रेडिट साइड में गलत लिखा हुआ तो फिर से लिखो, जितना कम लिखा हुआ उतना क्रेडिट और लिखो, मतलब उतना और जोड़ो, क्योंकि ये नेक्स्ट ईयर का ओपनिंग बनेगा तो जितना यहाँ कम लिखा हुआ था उतना अगले साल भी कम लिखा जाएगा। डेबिट में कम लिखने का मतलब है खर्चा कम लिखा हुआ, कम माइनस किया हुआ तो और माइनस कर दिया। क्रेडिट में लिखा हुआ था तो ज़्यादा लिखा हुआ था तो ज़्यादा हमने क्या कर रखा था, ऐड कर रखा था तो हमने अपोजिट कर दिया। तो उस चीज़ को याद रखें, अंडर ओवर के इस डिफरेंस को अच्छे से पकड़ के चले मेरे बच्चा। ऐसे ही opening stock opening stock का तो बड़ा सिंपल सा बना, opening stock का तो कुछ है ही नहीं क्योंकि इसका नेक्स्ट ईयर का इफेक्ट बनता ही नहीं है। तो opening stock में तो सिंपल है कि अगर अंडर वैल्यू है तो कम लेस किया हुआ, गलत क्यों ले, कम लेस क्यों किया हुआ, फिर से लेस करो। ओवर वैल्यू ज़्यादा लेस किया हुआ, अरे भैया ज़्यादा लेस क्यों कर रखा है, गलत ज़्यादा लेस कर रखा है, गलत क्यों करा भाई लेस, ज़्यादा लेस क्यों करा, फिर से ऐड कर दो, ठीक है। इसके अलावा कुछ गलतियां और होती हैं जो कैपिटल नेचर की ट्रांजैक्शन को हम रिवेन्यू नेचर मान लेते हैं। कैपिटल नेचर की ट्रांजैक्शन को हमने रिवेन्यू नेचर मान लिया, जैसे मशीनरी को परचेज के नाम से लिख देना या परचेज को मशीनरी के नाम से लिख देना, तो वहाँ भी एरर होती है, डेप्रिसिएशन की एरर हो जाती है। और दूसरा हमने रिवेन्यू को कैपिटल मान लिया, कैपिटल को रिवेन्यू मान लिया, तो उससे हमारा फ्लो भी बिगड़ जाता है इनकम एक्सपेंडिचर का। तो उन चीज़ों को भी ठीक करेंगे, उसकी बात मैं बाद में करूँगा। आज मैंने आपसे केवल इतना डिस्कस किया है, वो जो बाकी दूसरी है वो मैं बाद में डिस्कस करूँगा, उसकी बात मैं अभी आपसे नहीं कर रहा। अभी के लिए तो बस मैंने जितना कराया है उतना ही आपको अच्छे से मेमोराइज करना है। और आपकी स्क्रीन पे अब एक क्वेश्चन आने वाला है, अब जल्दी से उस क्वेश्चन को देख के और उस क्वेश्चन का आंसर मुझे यहाँ कमेंट सेक्शन में चाहिए। आंसर हर हाल में, काफ़ी बार बोल चुका हूँ, काफ़ी बच्चे हैं आंसर देते ही नहीं है। उस क्वेश्चन का आंसर निकाल के कमेंट सेक्शन में मुझे हर हाल में चाहिएगा, जल्दी से देख के बताना, आपकी स्क्रीन पे यहाँ क्वेश्चन आने वाला है। देखिए goodwill का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर पूरे एक करोड़ के लिए। अरे रुक जा भैया, मुझसे क्यों टकरा रहा है, रुक जा रुक जा, सिर फूट जाएगा मेरा। देखिए आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर वन, ये example आप मुझे करके दिखाएंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितनी बातें मैंने बताई हैं वो यहाँ पे यूज़ हो रही हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर यूज़ हो रहे हैं, तो ढंग से करेंगे जल्दी से। क्वेश्चन नंबर टू पूरे साढ़े सात करोड़ के लिए। अरे अरे आज आ जा भाई, रुक जा। सारे क्वेश्चन ऐसा लग रहा है मुझे टकराने के लिए आ रहे हैं, उल्का पिंड की तरह। अरे ये थोड़ा सा कट गया है। ए एंड मैं बता देता हूँ, मैं पढ़ देता हूँ क्वेश्चन नंबर टू को। A and B are partner in a firm sharing profit and losses, इतना है क्वेश्चन। बहुत अच्छे आसान से क्वेश्चन है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप ये घर पे क्वेश्चन करेंगे, अच्छे से करेंगे, आप आसानी से इन क्वेश्चन को सोल्व कर लेंगे, उम्मीद है मुझे। बाई चांस अगर क्वेश्चन सोल्व नहीं होते हैं तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करके बताओ कि क्वेश्चन सोल्व नहीं हुए हैं तो आप करा दो, तो मैं इन दोनों क्वेश्चंस का सॉल्यूशन बना के अलग से एक क्लास अपलोड कर दूंगा जिसमें आप इनका आंसर देख सकते हो। तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करें और बताएं, और साथ में ये भी कमेंट करें आपको हमारी ये आज की वीडियो कैसी लगी, आपको कितना मज़ा आया, आज आपने कितने अच्छे से पढ़ा, क्या-क्या सीखा, goodwill के बारे में जो जो बातें आपको हमने बताई वो आपकी समझ में आई या नहीं आई। जो भी बात हो, जो भी हो, अपने मन की बात आपको हमसे कुछ करनी हो, कुछ कहना हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर मेंशन किया करें, ज़रूर बताया करें। साथ में एक रिक्वेस्ट, एक निवेदन, एक प्रार्थना कि चैनल को अपने दोस्तों तक शेयर करें, इस चैनल को अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, इसके लिंक को उन तक पहुंचाएं ताकि वो भी कनेक्ट हो सकें।
और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके, वीडियोस का बेनिफिट मिल मिल सके। इधर उधर जाएंगे, गलत जगह पढ़ लेंगे, बाद में फेल हो जाएंगे तो कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। तो उनके बेटरमेंट के लिए, अपने बेटरमेंट के लिए अपनी दोस्ती का फ़र्ज़ निभाओ, उन्हें बताओ गंगाधर ही शक्तिमान है और वो आए हमारे चैनल पर और आके आसानी से पढ़ के जाएं। साथ में सब्सक्राइब करने के बाद बेल वाला आइकन, घंटे वाला निशान जरूर दबाएं। जब तक के लिए घर रहें, सुरक्षित रहें। भारत माता की जय।